फिर से बोलो।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी इस नई वीडियो में। तो दोस्तों हम बता दें आपको यूपीएससी सिविल सर्विसेज परीक्षा जो कि 4 अक्टूबर को हुई थी, उसका परीक्षा का रिजल्ट जो है जारी कर दिया गया है। जहां दोस्तों 20 दिन से भी कम समय में, यानी कि 4 अक्टूबर को परीक्षा हुई थी, 23 तारीख को जो है इसका परीक्षा का परिणाम घोषित कर दिया गया है। मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ रिजल्ट आपको कैसे चेक करना है। आप मोबाइल पे भी रिजल्ट को चेक कर सकते हैं, कंप्यूटर डेस्कटॉप पे भी चेक कर सकते हैं, और रिजल्ट किस तरीके से सही तरीका है चेक करने का वो भी मैं आपको बताऊँगा। रिजल्ट कहाँ मिलेगा वो भी आपको बताऊँगा। उससे पहले आपको बता दूँ, जो लोग इस एग्ज़ाम में क्वालिफाइड हुए या मतलब जो लोग इसमें सिलेक्टेड है वो 28 अक्टूबर से 11 नवंबर के बीच ऑनलाइन फॉर्म यानी कि DAF यानी कि डिटेल एप्लीकेशन फॉर्म अपना भर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, ये देख सकते हैं रिजल्ट है। अभी मैं आपको रिजल्ट चेक करके भी दिखाऊंगा, क्वालिफाइड not qualified कैसे चेक करना है वो भी बताऊंगा। लेकिन उससे पहले मैं आपको बताता हूं आपको रिजल्ट कहां पे मिलेगा। तो दोस्तों रिजल्ट आपको मिलेगा नंबर 1 वेबसाइट RojgarResult.com पे। जी हाँ दोस्तों, ध्यान रहे, सबसे ट्रस्टेबल, भरोसेमंद और विश्वसनीय वेबसाइट RojgarResult.com आपको जाना है। और देख सकते हैं रिजल्ट सेक्शन में सिविल सर्विसेज का रिजल्ट दिया हुआ है, यहाँ से आप इसको चेक कर सकते हैं। मैं आपको एक वेबसाइट और बता देता हूँ, फिर हम आपको रिजल्ट चेक करके भी दिखाएंगे। तो दोस्तों हमारी दूसरी वेबसाइट है SarkariResult.com। जी हाँ दोस्तों, 2012 से लेकर अब तक बहुत ही भरोसेमंद और सबसे विश्वसनीय वेबसाइट SarkariResult.com। लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखना है, जब भी सरकारी रिजल्ट खोलना है लास्ट में .com जरूर लगाना है। तो सीधा हम सिविल सर्विसेज के रिजल्ट पर क्लिक कर देते हैं। आपको बता दें कि इसका एग्ज़ाम जो है 4 अक्टूबर को हुआ था और जो है इसका जो रिज़ल्ट है वो जारी हो चुका है 23 अक्टूबर को। आपको नीचे आएंगे तो देख सकते हैं डाउनलोड रिजल्ट का लिंक है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे देख सकते हैं ये PDF file में ओपन हुआ है। जी हाँ दोस्तों, PDF file में अभी नेम वाइज रिजल्ट नहीं आया है, केवल रोल नंबर वाइज रिजल्ट आया है। नेम वाइज अगर आएगा तो आपको ये SarkariResult.com, RojgarResult.com और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तो आपको बता दें आपको करना क्या है, आपको अपना रोल नंबर निकालना है और जो अभी एडमिट कार्ड में आपके लिखा हो, और उसके बाद अगर आप उसको मोबाइल पे यूज़ कर रहे हो तो आपको उसमें आप PDF में ऑप्शन में जाएंगे तो आपको फाइंड का ऑप्शन दिखाई देगा। आपको कंप्यूटर पे चेक कर रहे हैं तो Ctrl+F दबाएंगे, देख सकते हैं इस तरीके का सर्च बॉक्स आ चुका है। यहाँ पे आपको रोल नंबर डालना है। जैसे ही रोल नंबर डालेंगे देख सकते हैं अगर आप क्वालिफाइड कैंडिडेट की लिस्ट में होंगे तो आपका रोल नंबर इस तरीके से हाईलाइट होके आ जाएगा। अगर आप क्वालिफाइड नहीं होंगे, जैसे मैं आपको एक दूसरा रोल नंबर दिखाता हूँ, जैसे मैंने यहाँ पर दूसरा रोल नंबर डाला, देख सकते हैं रेड कलर का आ रहा है। तो रेड कलर का आ रहा है तो इसका मतलब है कि जो लिस्ट है उसमें आपका रोल नंबर नहीं है, आप क्वालिफाइड नहीं हुए हैं प्री एग्जामिनेशन के लिए। तो मैं आपको इसी तरीके से एक रिजल्ट और चेक करके दिखा देता हूँ। देख सकते हैं मैंने बिल्कुल लास्ट का नंबर लिया है और इसको भी इसी तरह मैंने फाइंड किया, देख सकते हैं तुरंत ही नंबर जो है आपका हाईलाइट होके आ जाएगा। तो दोस्तों जो लोग इसमें अपीयर्ड हुए हैं और जो लोग क्वालिफाइड हुए हैं उनको बहुत बहुत शुभकामनाएं हमारी तरफ से। तो टोटल आप देख सकते हैं रिजल्ट जो 26 पेज का है और जो लोग भी क्वालिफाइड हुए वो 28 तारीख से जो है अक्टूबर से लेके जो है जो 11 नवंबर तक फॉर्म भरा जाएगा उसको जो अपना फॉर्म भर लीजिए, क्योंकि जो है इसका लिंक भी आपको SarkariResult.com और RojgarResult.com पर मिल जाएगा। और बता दें आपको साथ ही साथ इसका जो मेंस एग्ज़ाम है यानी कि सिविल सर्विसेज मेंस एग्ज़ाम वो 8 जनवरी 2021 को प्रस्तावित है। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। बहुत जल्द मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए, वीडियो को लाइक और शेयर करते रहिए। नमस्कार, धन्यवाद।